हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel ICSE math पर। आज हम यहाँ पे कोई क्वेश्चन आंसर नहीं करेंगे भाई। आज की जो ये वीडियो है बहुत ही स्पेशल होने वाली है आपके लिए, क्योंकि यहाँ पर हम बात करेंगे कि जब हम एग्जाम देते हैं तो एग्जाम में क्या-क्या मिस्टेक ना हो हमसे, कैसे एग्जाम को हम अटेम्प्ट करें ताकि हमारे मार्क्स डिडक्ट ना हो, और किन बातों का ध्यान रखना है वही बात करेंगे भी यहाँ पर। मोस्टली हमने देखा है चाहे टॉपर बच्चा हो या एवरेज बच्चा हो, ठीक है, मार्क्स कट जाते हैं हमेशा किसी ना किसी मिस्टेक्स की वजह से, तो वही मिस्टेक्स नहीं करनी है आपने, उसी के बारे में आज बात करेंगे। तो आज का जो हमारा ये वीडियो रहेगा बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होगा आपके लिए। इस वीडियो के अंदर जो मैं आपको बताने वाला हूं TPR strategy, how to get good marks, ठीक है भाई। तो इसके अंदर आपको सिर्फ इसे समझना नहीं है भाई, इसको एम्पलीफाई भी करना होगा एग्जाम में, तभी आपका फायदा होगा, बेनिफिट होगा, अदरवाइज कोई फायदा नहीं है इसका, ठीक है। तो ध्यान से सुनो भाई जो मैं बोलने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं टी की। यहाँ पे टाइम आएगा भाई, टाइम मैनेजमेंट क्या आएगा, टाइम मैनेजमेंट आएगा आपका कि जब आप एग्जाम देते हो तो आपको वहां पर टाइम का बिल्कुल ध्यान रखना होता है। सबसे पहले बात करते हैं टाइम कैसे आप वहां पर बचा सकते हो। बिल्कुल सिंपल है, आपको पता भी है जब आप एग्जाम करते हो तो ये तो है नहीं है कि ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन आपको देखते सारी, हाँ भाई ये आ रहे हैं ये नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं स्टार्टिंग में बिल्कुल शुरू से करने की कोशिश करते हैं एग्जाम को कि भाई लाइन वाइज करेंगे तो अच्छी बात होगी, बट वहां पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है भाई हमारे पास यहाँ पर कि जब हम शुरू से करने की कोशिश करते हैं, अगर आपको वो क्वेश्चन नहीं आते हैं तो आप वहां पर सोचने में बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट करते हो और वही आपने नहीं करना है, ठीक है। सबसे पहले जब आप स्टार्टिंग में क्वेश्चन करते हो तो कुछ बच्चे हैं जो शुरू से ही इसको बात को समझ लेते हैं, हाँ भाई पहले वो क्वेश्चन कर लेते हैं जो हमें अच्छे से आते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसमें टाइम वेस्ट नहीं होता है। इसी प्रॉब्लम्स की वजह से कुछ बच्चों के क्वेश्चन भी छूट जाते हैं। होता है कई बार, आपको पता होगा, आपके साथ भी हुआ होगा कि जब आप ऐसे क्वेश्चन करने शुरू कर देते हो जो आपको नहीं आता, बट आपको यह है कि हम मैं लाइन वाइज कर रहा हूं क्वेश्चन तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, शुरू से पूरे का पूरा क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट हो जाएगा मेरा, ठीक है। बट ऐसा नहीं है, आपको स्टार्टिंग से वो क्वेश्चन करने होंगे जो आपको अच्छे से आते हैं। बाद में अगर आपके वो क्वेश्चन जो नहीं आते अगर छूट भी जाते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर आपको वो क्वेश्चन जो आपको आते भी हैं और वो छूट जाए तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम भाई, ठीक है। जो चीज हमें आती है और फिर भी हम उसको ना लिख पाए तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, आपके मार्क्स कट जाएंगे भाई वहां पर, ठीक है। तो इसलिए सबसे पहले क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करते समय टाइम का ध्यान रखना, आपने वो गलती नहीं करनी है जो मैं आपको बता रहा हूं। जो सबसे पहले अच्छे से आता आपको उसको अटेम्प्ट करिए, ठीक है, तो आपके यहाँ पर अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अभी अपना यहाँ पर पी, यहां पर आएगा आपका प्रेजेंटेशन भाई, ठीक है। प्रेजेंटेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, क्योंकि प्रेजेंटेशन से ही आपके मार्क्स टीचर जो चेक करते हैं अच्छे दे पाएंगे अगर आप प्रेजेंट अच्छे से करते हो अपने एग्जाम को, ठीक है। जैसे एग्जांपल देता हूं आपको, कई बार हम जब कोई चीज कर रहे होते हैं, अगर हम अकेले में हैं या फिर बोल सकते हैं कोई स्पीच देनी हो अगर आपको, ठीक है, तो आप वहां पे नर्वस नहीं होते हो, ठीक है, आपको पता है। लेकिन वही अगर आपको एक ऑडियंस के सामने कोई स्पीच दे रहे हो तो नर्वस हो जाते हैं। वैसा ही एक कुछ प्रेशर होता है हमारा एग्जाम के टाइम में।
आप मानोगे नहीं कि बहुत छोटी छोटी मिस्टेक्स भी कर देते हैं हम। प्लस की लगा लो, चाहे आप थ्री प्लस थ्री करना हो तो सिक्स कर देते हैं, जल्दी में हमें नहीं पता होता, नाइन भी कर देते हैं उसको, कई बार मल्टीप्लाई में डाल के आ जाते हैं, हमें नहीं पता चलता उसका, ठीक है भाई। तो वही चीज आपने गलत नहीं करनी है। स्टार्टिंग में बता देता हूं सभी बच्चों को, ये तो होता है भी एग्जाम का थोड़ा प्रेशर होता है हमारे ऊपर, और उसी प्रेशर की वजह से जल्दी में करने की वजह से कई बार क्वेश्चन को गलत अटेम्प्ट कर देते हैं। छोटी सी मिस्टेक मैथ में यही सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आप एक छोटी सी मिस्टेक स्टार्टिंग में कर देते हो तो बाद वाला आंसर तो गलत आएगा ही आपका, तो पूरी मेहनत और जो पूरा टाइम आपने वेस्ट किया उस क्वेश्चन पे वो पूरे का पूरा खराब जाएगा भाई, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखना आपने क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट करना भाई। कई बच्चों के कमेंट आते हैं मेरे पास कि सर हमें जो आ, हम मल्टीप्लाई करते हैं या फिर बोल सकते हैं हम यहाँ पर एडिशन सब्ट्रैक्शन करते हैं, ठीक है, क्वेश्चन के अंदर रफली काम में करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सबसे पहली तो बात भाई वो क्वेश्चन पे डिपेंड करता है आपका। मैं एग्जांपल देता हूं आपको, मान लीजिए अगर आपके पास एचसीएफ एलसीएम निकाल रहे हो आप, ठीक है, अगर आपके पास क्वेश्चन आता है थ्री फोर थ्री का लगा लो या फिर आप फोर्टी नाइन का लगा लो, अगर आपके पास एचसीएफ एलसीएम आते हैं ऐसे निकालने के लिए तो आप डायरेक्ट इसको सेवन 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 करके कर देते हो, ठीक है, और इसको सेवन सेवन, तो दोनों में ये कॉमन आ गया भाई सेवन सेवन, फोर्टी नाइन इसका एचसीएफ आ जाएगा। लेकिन जरूरी क्या है आपको ये प्राइम फैक्टराइजेशन फैक्टर्स बनाने के लिए भी साइड में दिखाना पड़ेगा। ऐसे कुछ क्वेश्चन है जहां पर आपको कैलकुलेशन होती है वो क्वेश्चन के अंदर ही दिखानी पड़ती है। ऑलमोस्ट ज्यादातर क्वेश्चंस के अंदर हम देखते हैं कैलकुलेशन साइड में करके डायरेक्ट आंसर भी लिख देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन के अंदर दिख रहा है कि हाँ भैया एचसीएफ एलसीएम है, या ऐसे कुछ और भी क्वेश्चन होंगे जहां पर कैलकुलेशन दिखाना मैंडेटरी है, नेसेसरी है, तो वहां पर आपको कैलकुलेशन दिखानी पड़ेगी भी। आप अगर रफली काम में कर रहे हो तो उसके मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको। अगर आप डायरेक्ट ये लिख रहे हो, अगर ये नहीं बना रहे हो यहाँ पे three four three seven forty nine seven seven, तो ये चीज जरूरी है भाई, यहाँ पर एग्जाम के अंदर आपको दिखानी पड़ेगी कि हाँ भाई आपने कैलकुलेशन भी साथ में मर्ज किया है इसके क्वेश्चन के साथ, अच्छे से क्वेश्चन को प्रेजेंट किया वहां पर, तो फुल मार्क्स मिलते हैं। ये ऐसा नहीं है कि आपके मार्क्स कट जाएंगे वहां पर, ठीक है। दूसरी बात आती है भाई स्टेटमेंट की। कुछ बच्चे क्या करते हैं डायरेक्ट ही क्वेश्चन कर देते हैं, स्टेटमेंट भी बहुत जरूरी होती है भाई, स्टेटमेंट आपको लिखनी होगी वहां पर, ठीक है। कई बार क्या होता है कि आपके पास जैसे मान लो कोई क्वेश्चन है आपका एरिया वगैरह निकालना किसी चीज का, ठीक है, या फिर मेंसुरेशन में से बोल रहा हूं मैं, लेंथ और ब्रेथ आपको दी हुई है, ठीक है। अगर आप डायरेक्टली लेंथ ब्रेथ विदाउट लिखे डायरेक्टली उसको क्वेश्चन को सोल्व कर, जैसे लेंथ आपको दे रखी है पांच, ब्रेथ आपको दे रखी है चार, तो डायरेक्टली आप चार गुना में पांच कर देते हो, ट्वेंटी आ गया, चलो आंसर तो आ गया आपका, ठीक है। बट जो आपने स्टेप्स मिस कर दिए उनकी वजह से आपके मार्क्स कट जाते हैं भी, ठीक है। जैसे फॉर्मूला हो गया, अगर आप मेंसुरेशन का कोई चैप्टर से क्वेश्चन आ रहा तो जरूरी है कि आपको फॉर्मूला वहां पे मेंशन करना होगा, ठीक है। अगर आपका क्वेश्चन भी गलत हो जाता तो टीचर देख लेते हैं भी हाँ बच्चे ने फॉर्मूला ठीक लिखा है, तो एटलीस्ट फॉर्मूले के मार्क्स तो मिल ही जाएंगे आपको, ठीक है, अगर टीचर अच्छे से चेक कर रहा है, ठीक है भाई। तो ये चीज जरूरी है भाई आपकी, आपको फॉर्मूले वगैरह स्टेप वगैरह अच्छे से क्वेश्चन को प्रेजेंट करना होगा, जितना हो सके उतना ज्यादा कटिंग मत करना, और साथ ही साथ भाई कैलकुलेशन को अच्छे से शो कर देना आपने, तो मार्क्स बच जाएंगे आपके, नहीं कटेंगे वहां पर इतने। इन बातों का, छोटी छोटी बातें हैं, ज्यादा बड़ी नहीं है, इनका ध्यान रखना होगा आपको। यही बातों की वजह से आपके मार्क्स कट जाते हैं, वो नहीं होना चाहिए भाई, ठीक है। तो यहां पर आपका जो प्रेजेंटेशन है बिल्कुल ध्यान से करना आपने, कहीं पे भी कोई भी मिस्टेक ना हो आपसे, ठीक है भाई। अब चलते हैं लास्ट हमारा भाई यहाँ पर रीचेकिंग, ठीक है।
रीचेकिंग बहुत जरूरी है अभी, और ये तभी हो पाएगी अगर आप टाइम मैनेजमेंट अच्छे से करते हो, ठीक है। पहला स्टेप करते हो अगर अच्छे से, तभी आप रीचेकिंग तक जा पाओगे। रीचेकिंग का मतलब मैं क्यों बता रहा हूं यहां पर, क्योंकि यहां पर अगर आप एग्जाम कंप्लीट कर लेते हो और बाद में आपके पास समय बच जाता है, तो कुछ बच्चे सोचते हैं घर जल्दी चले जाएंगे, कॉपी दे देते अपने टीचर को, लो भी हो गया हमारा तो एग्जाम। बट ऐसा नहीं करना आपने, ध्यान रखना है कि जब आपका एक एग्जाम हो जाता है कंप्लीट, चाहे 10 मिनट 15 मिनट पहले अगर आप एग्जाम कंप्लीट कर देते हो तो आपको उस टाइम का यूज करना है, ना कि आपने वो एग्जाम सर को देना है। उस टाइम को यूटिलाइज करो भाई रीचेकिंग के अंदर, ठीक है। जरूरी नहीं है कि आप अगर टॉपर बच्चे हो या एवरेज हो तो आपका जो किया आपने ठीक ही होगा, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में प्रेजेंटेशन में बताया था, जब आप क्वेश्चन लिखते हो तो छोटी छोटी मिस्टेक भी हो जाती है आपसे। जैसे एग्जाम्पल दिया था थ्री प्लस थ्री सिक्स लिखने की बजाय जल्दी जल्दी में नाइन लिख देते हो, तो वही चीज आपको चेक करनी है, और वो कब कर पाओगे, रीचेकिंग के थ्रू। आपने क्वेश्चन कंप्लीट कर दिया है, अटेम्प्ट कर दिया 10-15 मिनट पहले, तो आराम से बैठ के अपना पेपर चेक करो कि कोई क्वेश्चन आपसे छूट ना गया हो। पहले तो ये जरूरी होता है भाई, रीचेकिंग में सबसे पहले ये देखना होता है। कई बार हम सोचते हैं एग्जाम के अंदर, मान लीजिए आपको टेंथ क्वेश्चन नहीं आता तो आप सोचते हो बाद में कर लेते हैं, जल्दी जल्दी में ना उस पर मार्क करते हो, और बाद में जब आपको लगता है पेपर देने के बाद टीचर को दे देते हो तो देखते हो एक क्वेश्चन तो मेरा छूट गया भाई, तो यही प्रॉब्लम होती है। तो आपको क्या करना है, रीचेकिंग जरूर करना भी अपना एग्जाम, अगर आप टाइम मैनेजमेंट कर पाते हो, ठीक है, क्योंकि टाइम तो होना चाहिए ना, रीचेक तभी कर पाओगे आप। तो रीचेक जरूर करना है, क्योंकि वहां पर आपकी अगर छोटी सी मिस्टेक भी मिल जाती है आपको तो आप उसको ठीक करके अपना नंबर बढ़वा सकते हो, ठीक है। सबसे जरूरी है रीचेक करना पड़ेगा आपको एग्जाम, ताकि आपकी कोई प्रॉब्लम ना हो वहां पर एग्जाम के अंदर। अगर वो कर लेते हो आप तो रीचेकिंग के अंदर आपको कम से कम एक दो क्वेश्चन भी ठीक कर लिया तो मार्क्स तो मिल जाएंगे ना। अगर आप ऐसे ही पेपर दे दोगे सर को 15 मिनट पहले ही तो उससे कोई फायदा नहीं है आपको, ठीक है। तो वो टाइम जो आपका है उसको यूटिलाइज करो अच्छे से, और पेपर को रीचेक करो ध्यान से कि कोई क्वेश्चन छूट ना गया हो, साथ ही साथ किसी क्वेश्चन में कोई मिस्टेक ना होगी, और आराम आराम से कर लेना, जल्दी जल्दी करोगे तो वो भी नहीं दिखेगी आपको, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखना आपने। अगर आप अच्छे से टीपीआर स्ट्रेटजी अपनाते हो तो कम से कम आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, जो मार्क्स आपके कटेंगे वो बच जाएंगे, ठीक है भाई। और ये चीज आपने सुननी नहीं है, इसको एम्पलीफाई भी करना है एग्जाम के अंदर, ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेनी है। कई बार बच्चे एग्जाम के अंदर ज्यादा स्ट्रेस ले लेते हैं, प्रेशर की वजह से उस क्वेश्चनों को गलत करते हैं जो आपको आते भी हैं अच्छे से, ठीक है। उन क्वेश्चनों को आपने ध्यान से करना है। I hope आपको सारी की सारी बातें समझ आई हैं भाई, और इनको एम्पलीफाई भी करोगे एग्जाम के अंदर। बाकी सभी बच्चों के लिए एग्जाम के लिए best of luck, thank you.